और बरसात के मौसम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि अगर आप अपनी फसल को पानी दे रहे हैं तो वो गिर जाती है, स्प्रे कर रहे हैं तो स्प्रे करने के तुरंत बाद बारिश हो जाती है और वो स्प्रे भी बेकार हो जाती है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी दवाई जिसे आप अपनी स्प्रे की जो दवाई है उसमें मिलाने उसमें मिलाने पर चाहे स्प्रे करने के तुरंत बाद बारिश हो जाए, वो आपकी स्प्रे की जो दवाई है पूरा का पूरा असर करेगी। मान के चलो ये हमारी धान की फसल है और इसमें कीड़ा लग गया है, आपको कीड़े की स्प्रे करनी है या किसी ग्रोथ प्रमोटर की स्प्रे करनी है, जैसे कि आपको कीड़े की स्प्रे क्लोरो करनी है, बाइफेंथ्रिन करनी है, बढ़वार की स्प्रे जैसे कि आपको नाइट्रोबेंजीन करनी है, धनजाइम गोल्ड करनी है या इफ्को की सागरिका करनी है। तो जैसे जब आप स्प्रे करोगे और उसके तुरंत बाद बारिश हो गई तो क्या होगा, वो स्प्रे बेकार हो जाती है। लेकिन मैं जो दवाई बताने वाला हूँ उसका नाम है स्टिकर सिलिकॉन। ये आपको किसी भी दुकान पर मिल जाएगी जो फर्टिलाइज़र की दुकान है। आपको करना क्या है, इस दवाई को लेना है और उसे, ये देखिए आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, ये मेरे पास है, मैंने इसका स्प्रे किया है, इसे मिलाकर मैं स्प्रे करता हूँ। इसे स्टिकर सिलिकॉन बोलते हैं। एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आपको इसकी डोज रखनी है। ये ढाई सौ एम एल का है, लगभग सोलह सत्रह टैंकी में इसे डाल सकते हैं, यानी कि आठ बीघे में लगभग। और इसका मूल्य अस्सी रुपये, पिचासी रुपये, नब्बे रुपये ऐसा है। बाजार में आपको सौ रुपये की भी दे सकते हैं। मैंने इसे ऑनलाइन मंगाई थी। मैं कोई दवाई का पर कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, मैं प्रचार कर रहा हूँ तो इस साल्ट का, टेक्निकल का, जो आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है। आप इसे एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से मिलाएंगे, मान के चलो आपकी पंद्रह लीटर की टैंकी है तो, और जैसे आपको स्प्रे करना है इसमें क्लोरो का, कीड़े की दवाई का लेते हैं, कोई भी कीड़े की दवाई, तो उसके साथ पंद्रह एम एल ये मिला दीजिए। जब आप इसे मिलाकर स्प्रे कर देंगे, स्प्रे करने के बाद आप अगर तुरंत बारिश हो जाती है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इस दवाई का काम है जो भी आप दवाई की स्प्रे करते हैं उसको चिपकाना, वो पत्तियों पर चिपका देती है बहुत अच्छी तरीके से, तो बारिश भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। या एक ये कह लो कि वो एक तरह का फेविकोल है, हालांकि फेविकोल नहीं है पर वो एक तरह का फेविकोल है जो उसे चिपका देता है और हमारी बारिश होने से भी हमारी स्प्रे बेकार नहीं जाती। चाहे वो धान की फसल में करो या गन्ना बोर्ड में करो। वैसे गन्ना बोर्ड तो बंधाई बंध चुके हैं तो इनमें स्प्रे नहीं हो सकती। हाँ, अगर किसी का छोटा गन्ना है जिन्होंने बाद में बोया है वो स्प्रे कर सकते हैं, इसे डालकर इसकी सहायता से आपका जो आप स्प्रे करोगे वो बर्बाद नहीं जाएगी। मैंने बहुत ही कमाल की जानकारी दी है और मुझे भी बहुत प्रॉब्लम आई थी शुरू शुरू में। मेरे साथ भी एक बार ऐसा हुआ था कि हमने स्प्रे की और स्प्रे करने के तुरंत बाद बारिश हो गई, वो सब बेकार हो गया। उसके बाद हमने ये स्टिकर सिलिकॉन मिलाकर इसकी स्प्रे, इसमें जो दवाई थी इसे मिलाकर स्प्रे की और बारिश हो गई, कोई फर्क नहीं पड़ा, पूरा का पूरा असर दिखाया उस दवाई ने। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। हाँ, अगर आपको ये खरीदना है आप अमेज़न पर भी सर्च कर सकते हैं। अमेज़न पर सर्च करते हैं या आपके नज़दीकी कोई दुकान होगी जहाँ खेती की सारी दवाई मिलती है, तो वहाँ से जाकर आपको उसे बोलना है कि स्टिकर चाहिए हमें जो स्प्रे के साथ मिलाकर स्प्रे किया, जो दवाइयों के साथ मिलाकर स्प्रे किया जाता है, जिससे बरसात होने के बाद भी कोई दिक्कत ना हो। दुकानदार समझ जाएगा। अगर उसके पास नहीं होगी ये दवाई तो वो कह देगा ये सब बेकार की चीज़ है। इसलिए जो बड़ी दुकान है वहाँ से तो ये मिल ही जाएगी। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई और सवाल है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मुझसे बात करनी है तो आप मुझसे व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर ये देखिए स्क्रीन पर मैंने दे रखा है। बस आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मुझसे जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद।